नमस्कार दोस्तों कैसे हैं अपसे मैं स्वागत करता हूँ आपकी सीटीव चैल में दोस्तों बात करेंगे दिल्ली प्लिस कोस्टेबल 2020 के बारे में आपको गास पता भी होगा गाईज आपकी जो वेकंसीज हैं इसी वीक से स्टार्ट हो जाएंगा जो फो मैं ओनलाइन बिल्कुल मत कीजिएगा आपको फूल डिटेल्स आपके फिजिकल के बारे में मिलने वाली है आपका पीस्टी फिजिकल स्टांडर्स टेस्ट पीटी फिजिकल एफिसेंसी टेस्ट है आपको पूरी जाने करें बिल्कुल मत कीजिएगा अगर आप गयाइस किसी पी कोर्योंट चोप की तहरी करें आप एक दम रियल और से जनकार लेवना चाहते हो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा मैं आपका जाय सेमिना लेते वीडियो को स्टार्ट करता ह सब्सक्राइब के बारे हम बात कर लेते हैं अगर हम आपकी ऑपकी हायट है d Demtvr सेंटिमेटर होने चीए यह हाइट किसके लिए होने चीए जनरल ओबी सी एसी जो आपकी तीन कास्ट है इन तीनों के लिए जो हाइट आपकी 117 सेंटिमेटर होनी चीए अगर हम दोस्ते बात करें स्ट के बारे में ध्यान दीजिएगा अगर आपकी कास्ट एस्ट है जो आपकी हाइट है 165 सेंटिमेटर होने चीए यह ओनली एस्टी कास्ट वालों के लिए एक सुपएसे सेंटिमेटर ठीक है ध्यान दीजिएग इस बात के ऊपर और आम बात करें जनरल ओबी सी के बारे में से के लिए आपकी जो हाइट है 117 cm होने चाहिए उम्मीद करता हूं आपको समझ में बात आ गई होगी आगे चलते हैं भाई आगे दोस्तों बात कर लेता आपकी चेस्ट के बारे में आगे देखेगा आपकी देखी चेस्ट 81 cm से 85 cm आपकी भाई चेस्ट होनी चाहिए 81 बिना फुला 85 फुला के आपको वहाँ पर 4 cm आप देना पड़ेगा भाई देखी वहाँ पर जायतर बच्चे फेल होते हैं फुलाव देने में आपका फुलाव नहीं बन पाता चेस्ट सबकी होते हैं लेकिन फुलाव नहीं हो पाता है तुम आपसे रिक्वेस्ट करता हूं जिनकी चेस्ट पूरी नहीं फुलती है वो प्लीज त्यारी जरूर कीजेगा आगे दोस्त बात करते हैं स्ट कास्ट वालों के लिए अगर आपकी कास्ट स्ट है आपकी जो इसमें चेस्ट है 76 से 80 होने चीए आपका भी इसमें 4 cm आफ लाव होना बहुत ही जरूरी है अगर हम बात करें महिलाओं के लिए हाइट में आपकी जो हाइट है 157 cm होने चीए 100 cm हाइट होने चीए लड़कियों की अगर हम दोस्तों बात करें SC ST only जो भी महिलाओ SC से बिलों करते हैं जो इसमें आपकी हाइट है 155 cm होने चीए इस बात में ध्यान दीजिएगा आगे दोस्त से पहले अपनी जोगे ट कर लेते हो तो अच्छी बात है अगर आप एक मिनिट भी आगे पीछी हो जाते हो आपको पूरा टाइमिंग मिलेगा 6 मिनिट आप ये नहीं कि अप अंदर चिले जाओ गे रसे के अंदर ठीक है आपका भाई वहापे एक सेकंड बहुत इंपोरट से एक सेकंड ऊपर लेट करते हो आपको वहाँ पर बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा तो इस बात पर ध्यान दीजिएगा आपको 1.6 किलोमेटर रेस 6 मिनिट में क्लियर करनी है तो जिन मेरे भाईयों की त्यारी नहीं है तो प्लीज वो त्यारी कीजिएगा अब मैं आ